चाइना में आयोजित पैरा एजियन गेम्स में सिहोर के जूडो खिलाडी कमल परमार ने देश के लिए पहला मैडल जीत लिया है और इस उपलब्धी को देश में काफी सराहा जा रहा है कमल परमार 6 किलो वर्ग में सिल्वर मैडल अपने नाम करते हुए नजर आए उनकी इस उपलब्धी पर प्रधार मित्री ने खुशी जाहिर की है आपको बताएं कि एक बिसंबर को दिल्ली भी उने बुलवाय गया है उसकता है कि प्रधार मित्री सुनलाकात का मौका कमल को मि और 60 किलोग्राम भार वर्ग में उन्होंने ये उपलब्धी हासिल की है पैरा एशियन गिम्स में सिल्वर मैडल जीता है सिहोर के लाल ने कर दिया कमाल अवंतिका इसके लिए प्रधार मंत्री नरेंदर मोधी ने भी पैरा खिलाडियों को शुबकामनाय दी है आगर सिस्नेर मार्ग पर इस शराब को जब्तिक है आपको बताते चले हैं कि कोतवाले पुलिस ने कारवाई की है और ये जो पूरा घटना करम है दरसल चुनाव को देखते हुए एक्शन लिया जारार पुलिस भी लगातार एक्टिव नजरारी रजनीश सेठी हमारे सायो जिसकी चलते कल रात में भी पुलिस द्वारा चेकिंग की जा रही थी तरब आगर सिसमें मार्ग पर एक संदिक्द कंटेनर जब पुलिस द्वारा चेक किया जा रहा था तो उसमें शराब पाई गई और पुलिस द्वारा उस ट्रक कंटेनर को कोटवाली थाने लाया गया जहां पर शराफ के अभी तत को जो है कागाचु को सही बिलेनी है और फुली द्वारा की जान की जा रही है कि यह शराफ आवेद रूम से लिजा जा रही थी यह इसमें कुछ वेद इसके वेद है तो फिला लाला की यह पूरा मामला भी चांच में है और देड़ करों रूप और इसके साथ इस बुलिटन में फिलाल इतना ही आप देखते रहें नियूज जेठी